Hey guys, welcome to India Digital Touch. मेरा नाम है देवाशीष और फाइनली Redmi K20 Pro users को बहुत दिन के बाद एक नया stable update मिला जिसका वर्जन है miui 11.0.4.0। साइज़ की अगर मैं बात करूँ तो छह सौ इकतीस एम बी के आसपास इसका साइज़ था। अगर आप Redmi K20 Pro use करते हैं तो क्या आपको अपडेट मिला या फिर नहीं, आप नीचे मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। और अगर आपको अपडेट अभी भी नहीं मिला है तो फिर आप कुछ दिन और वेट कर लीजिएगा। इसके अलावा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक है, वहाँ से जाके आप अपने फ़ोन को मैनुअली अपडेट कर सकते हैं। तो सबसे पहले अगर मैं आप लोगों को बताऊं कि इसमें आप लोगों को क्या कुछ नया देखने को मिलता है, तो अगर मैं सबसे पहले whats new पे आऊँ यानी कि इसकी changelog पे, तो यहाँ पे सिर्फ दो ही चीज़ें मेंशन है कि नया सिक्योरिटी पैच लेवल और कैमरा के अंदर Vlog Feature. तो कैमरा के अंदर Vlog Feature आप किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं, इसके रिगार्डिंग मैं पहले भी एक वीडियो बना कर रखा हूँ जिसका लिंक ऊपर आप लोग को आई बटन में और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो फिलहाल बात करते हैं कि नया क्या है इस अपडेट में। तो सबसे पहले तो आप लोगों को कुछ नया ट्रांजिशन इफेक्ट्स देखने को मिलेगा। तो अगर आप कोई भी एप्लीकेशन को खोलते हैं तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जो ट्रांजिशन इफेक्ट है वो यहाँ पे आप लोगों को कुछ नया टाइप का देखने को मिलता है, या फिर इसे थोड़ा सा स्लो किया गया है। तो मैंने ये चीज़ पहले उतना ध्यान से नहीं देखा है, लेकिन हाँ ये जहाँ तक मुझे लगता है कि ये नया ट्रांजिशन इफेक्ट है। आप कोई भी एप्लीकेशन को ओपन कीजिए आपको ये मालूम पड़ जाएगा। तो फिलहाल अपडेटर के ऐप में थोड़ा सा यहाँ पे डिले हो रहा है, तो इसीलिए आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो कुछ इस तरीके का नया ट्रांजिशन इफेक्ट्स ऐड किया गया है ऐप्स को खोलते टाइम। और नेक्स्ट चेंजेस की अगर मैं बात करूँ तो इसके लिए मुझे सेटिंग्स पे आना होगा, फिर SIM card and mobile networks के अंदर अगर मैं आऊँ तो यहाँ पे जो भी सेकंड लाइंस वगैरह है, सेकंड लाइंस कहने का मतलब यही कि जो डिटेल्स किया गया है, जैसे कि जो वोल्टी कॉल्स के लिए जो during VoLTE calls device will connect to a mobile data network using the secondary SIM. तो इस तरीके का जो भी डिटेल्स वगैरह है वो अभी आप लोगों को और भी डिटेल में मेंशन देखने को मिलेगा। तो फिलहाल SIM card and mobile networks के अंदर कोई भी नया चीज़ ऐड नहीं किया गया है, लेकिन जो डिटेल्स वगैरह है और भी कई सारे सेटिंग्स में जो जहाँ कहीं भी जो सेकंड लाइंस में जो डिटेल्स वगैरह है वो आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलेगा। और नया के अगर मैं बात करूँ तो वो है यहाँ पे कनेक्शन एंड शेयरिंग के अंदर वायरलेस डिस्प्ले करके एक नया ऑप्शन यहाँ पे ऐड किया गया है। ये ऑप्शन मुझे जहाँ तक लगता है कि ये पहले से ही था, लेकिन फिलहाल अभी आप लोगों को कनेक्शन एंड शेयरिंग के अंदर देखने को मिलता है। आप नीचे मुझे कमेंट करके ये बता सकते हैं कि ये ऑप्शन पहले कहाँ था। और नेक्स्ट चेंजेस की अगर मैं बात करूँ always on display and lock screen, तो यहाँ पे जो एम आई के कैजुअल था तो उसे यहाँ पे उसका जो नाम है वो यहाँ पे फ़िलहाल चेंज आपको देखने को मिलेगा, ग्लैंस फॉर एम आई। तो ये यहाँ पे जो इसका नाम है वो यहाँ पे आप लोगों को थोड़ा बहुत चेंजेस देखने को मिलेगा। और एम्बियंट डिस्प्ले या फिर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का कुछ दिन पहले एक अपडेट आया था जिसमें आप बैकग्राउंड में अपना फ़ोटो सेट कर सकते हैं। तो इसके रिगार्डिंग भी मैंने वीडियो बना कर रखा हूँ, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो उसका लिंक भी आप लोगों को ऊपर आई बटन में और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
और अगर मैं डिस्प्ले के अंदर आऊँ तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जो एंटी फ्लिकरिंग मोड या फिर डार्क मोड के नीचे जो सेकंड लाइंस में जो डिटेल्स वगैरह है वो और भी एक्सप्लेन करके लिखा गया है। तो बस यही कुछ चेंजेस आपको देखने को मिलेगा। और इसके बाद एक बग को जो फिक्स किया गया है तो वो है यहाँ पे ऐप्स के अंदर। तो अगर मैं यहाँ पे ऐप्स के अंदर आऊँ, फिर मैनेज ऐप्स के अंदर आऊँ, तो आप लोगों ने देखा होगा कि पहले का जो अपडेट आया था उसमें आपका जो ऐप का जो फोर्स स्टॉप वाला जो ऑप्शन था वो यहाँ पे काम नहीं कर रहा था, तो उसे जो है यहाँ पे फिक्स किया गया है। और यहाँ पे एक और चेंजेस किया गया है यहाँ पे कैमरा के अंदर। तो कैमरा के अंदर जैसे आप लोग यहाँ पे वीडियोस के अंदर आएंगे तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जो व्लॉग मोड है वो यहाँ पे ऐड किया गया है। और व्लॉग मोड को आप किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं इसके रिगार्डिंग आपको आई बटन में वीडियो और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। और प्रो के अंदर अगर मैं आऊँ तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं एक आई का जो सर्कल है, इसे जैसे आप लोग टैप करेंगे तो प्रो मोड में आप क्या कुछ चीज़ें कर सकते हैं वो यहाँ पे सब कुछ चीज़ें डिटेल में आपको देखने को मिलेगा। अब नेक्स्ट चेंजेस की अगर मैं बात करूँ तो वो आप लोगों को देखने को मिलेगा यहाँ पे कॉन्टैक्ट्स के अंदर। तो यहाँ पे जो ए टू जेड नंबरिंग है, अभी आप लोग अगर इस तरह से स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे जो एक नया टाइप का ट्रांजिशन इफेक्ट देखने को मिलेगा, एक ट्रायंगल टाइप का इफेक्ट यहाँ पे ऐड किया गया है। तो बस यही कुछ चेंजेस आपको देखने को मिलेगा इस नए अपडेट में। फ़िलहाल अगर मैं बात करूँ कि इसके अलावा और क्या कुछ चेंजेस आया है तो और कोई भी चेंजेस फ़िलहाल आपको नहीं देखने को मिलेगा। ना ही गैलरी के अंदर जो स्काई फिल्टर्स है कुछ ज़्यादा आपको ऐड जो किया गया था वो आप लोगों को देखने को मिलेगा, ना ही एंड्रॉयड का जो सिक्योरिटी एप्लीकेशन है यहाँ पे आप लोगों को डार्क मोड या फिर कोई भी और सेटिंग्स वगैरह आपको देखने को मिलता है, ना ही थीम के अंदर कोई भी चेंजेस, कोई भी फॉन्ट चेंजेस आपको देखने को मिलता है। तो अभी अगर आप पूछेंगे कि इसमें बैटरी बैकअप कैसा है तो इस अपडेट को करता हुआ मुझे 24 घंटे भी ठीक से नहीं हुआ है। तो अभी मैं आपको नहीं बता सकता हूँ कि इसका बैटरी परफॉर्मेंस कैसा है, क्या पहले से इम्प्रूवमेंट है या फिर नहीं। वो मैं इसे कुछ दिन यूज़ करूँगा, इसके बाद ही मैं आप लोगों को सही से बता सकता हूँ। तो इसके रिगार्डिंग एक डिटेल में 3 से 4 दिन बाद एक डिटेल में फुल रिव्यू आएगा, तो आप उस फुल रिव्यू का इंतज़ार कर सकते हैं। सो गाइज, आशा करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कर सकते हैं। इसके रिगार्डिंग अगर आपके मन में और भी कुछ डाउट्स वगैरह है या फिर अगर आपको दिखा और भी कुछ नया सेटिंग्स वगैरह, तो फिर आप नीचे मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। और इसी तरीके का और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस आगे देखने के लिए आप इंडिया Digital Touch को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। Thank you.